सुन्दर्पुर्णाम के जंगल में रानी चड़िया अपने पती राजु चड़े के साथ रहती थी कई साल बीट गए थे पर रानी चड़िया भी तक मा नहीं बन पाई थी राजु चड़ा एक किसान था वह अपने खेट में खेती किया करता लेकिन जल्दी जल्दी खेती करने से ज्यादा रसाइन खात के इस्तमाल से उसका खेत बंजर हो चुका था एक दिन रानी चड़िया अपने पती राजू से कहती है जी आप इस बंजर जबीन पर क्यों मेहनत कर रहे हैं? मैं कब से कह रही हूँ? इसको बेज दीजिये और कोई दूसरा खेत ले लीजिये इस खेत में कुछ नहीं उगेगा मैं एक साल से देख रही हूँ आप कितनी मेहनत इस जमीन पर कर रहे है पर अनाज का एक दाना भी नहीं उगा है आप इसे बेज दें राजू चिड़ा कहता है ये तुम कैसी बात कर रही हो ये सिर्फ खेत नहीं है मेरे जीवन का आधार है इस जमीन ने मुझे रोटी दी है मैं इसे नहीं बेज सकता जब इसमें फसल होती थी तो इसकी खूब देख रेक किया करते पर जब ये बंजर हो गई है तो इसे क्या ऐसे ही छोड़ दे तुम देखना रानी इसमें एक दिन खूब सबजी आउगेंगी जैसे आपकी मर्जी चलिए अब शाम हो गई है घर चलिए ऐसे हर रोज ही राजू अपने खेत में खूब मेहनत करता और एक दिन अपने घर आता है तो देखता है कि रानी चड़िया बिस्तर पर लेटी हुई थी क्या हुआ रानी ऐसे बिस्तर पर क्यों लेटी हो क्या बताओं आज सुबे से मेरी तबे ठीक नहीं है मैंने खाना भी नहीं बनाया है काश मेरी बेटी होती तो कम से कम रोटी तो बना ही देती आप एक काम कीजिए पड़ोस में रहने वाली बन्नो को बुला लाओ जब तक मेरी तबिय ठीक नहीं हो जाती तुम उससे ही काम करवा लेना हम एक कम से कम भोजन तो मिल ही जाएगा राजू चेड़ा बन्नो बुलबुल के पास जाता है बन्नो बेहन राणी की तबिय ठीक नहीं है क्या तुम कुछ दिनों के लिए हमारे घर काम कर दोगी राजू भाईया माप करना मुझे कुछ दिनों के लिए जंगल से बाहर जाना है मैं तो नहीं कर पाऊंगी आपका काम आप ऐसा कीजिये हमारे जंगल में एक अना चेड़िया घूम रही है उस काम की जरूरत भी है आप उसे ही काम कर वाले ऐसे बन्नो उस चेड़िया से राजू को मिलवाती है देखो चिड़िया तुम कुछ दिनों के लिए राजू भाया के यहां काम कराओ अच्छे से खाना बनाना जब तक राणी चिड़िया ठीक नहीं हो जाती तब तक ठीक है आंटी वह चिड़िया उनके घर में खूब काम करती अचानक बहुत तेज बारिश होने लगती है और खेट में पानी भी अच्छे से लग जाता है तब राजू कहता है राणी मैं सोच रहा हूँ अपने खेट में किसी सबजी का बीज बोदू पास में बैठी वो अनाग चिड़िया कहती है अंकल जब मैं सबजी लेने गई थी उस सबजी वाले आपस में बात कर रहे थे कि इस बार टमाटर की अच्छे आमतनी होगी आप ऐसा कीजिए टमाटर की बीज बोदीजिए राजू चिड़ा कहता है ये तो तुमने बहुत अच्छी बात बताई है आज ही बजार से टमाटर के बीज लाता हूँ अगले दिन राजू बजार से टमाटर के बीज ले आता है और उस छोट इसी चड़िया के साथ मिलकर टमाटर के बीज बोदेता है कुछ ही दिनों में उसके खेत में लाल लाल टमाटर लज जाते है राजू उन टमाटरों को बेच कर बहुत पैसे कमाता है राणी चुडिया कहती है सुनो जी मैं कहती हूँ कि क्यों न हम इस बच्ची को गोद ले ले वैसे भी हमारे पास कोई उलाद नहीं है और इस बच्ची को भी अपना घर परिवार मिल जाएगा और हमारा परिवार भी पूरा हो जाएगा ये सुनकर वैह बच्ची बहुत खुश होती है और उस बच्ची को भी घर मिल जाता है राणी चिडिया और राजू चिडे ने उसका नाम परी रखा ऐसे वैह तीनो खुशी खुशी अपना जीवन जीते है